आज आपका दिन क्या कहते हैं आपके सितारे और किन बातों से आज आपको रहना चाहिए साब्धान आई जान लेते हैं 14 नवंबर 2023 का राशिफल सबसे पहली रासी है मेस रासी मेस रासी के जातकों आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है आप शेयर मार्केट में आज पैसा लगाएं आज आपको अच्छा फायदा मिल सकता है बिजनस पर आज आपको ध्यान देना होगा क्रोध में आकर आज कोई फैसला ना ले जिवन साती के साथ कहीं बाहर घूमने का प्लान आज बाब बना सकते हैं और मेस रासी के जातकों आज संतान के करियर को ले कर आप थोड़ा परेशान रहेंगे अगली रासी है वृषव रासी वृषव रासी के जातकों आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है आज बहुत तिक सुक्ष्विदाहों में आपकी विर्दी होने वाली है, आज आप जिस भी कारे में हाथ लगाएंगे, वो कारे आज आपका पूरा हो जाएगा, यदि आप व्यापारी हैं, तो आज आपको कोई बड़ा डील आज करने से बचना चाहिए, घर में अतितियों का आज आपके आगमन हो सकता है, जिससे आपके मन पर नियंतरन रखना चाहिए, इसके साथ ही आज आपका किसी रिस्तिदार के साथ विवाद हो सकता है, इसलिए आज ज्यादा बोलने से बचिये, और मिथुन राशी के जातकों, आज जीवन साती का भरपूर सयोग आपको मिलने वाला है, आज आपको अपने व्यापार में तो आज ओफिस में अच्छा माहोल रहने वाला है, आज आपके सायोगी आपका साथ देने वाले हैं, आज किसी विवारी का भी सामना आपको करना पड़ सकता है, इसलिए पने स्वास्त का ख्याल रखिए, धार्मिक कारे करमों में आज आपका मन लगने वाला है, आज आप का दिन शांदार रहेगा, बड़े नेताओं से मिलने का आउसर प्राप्त होगा, और राजनिती में आज आपको कोई नया पद प्राप्त हो सकता है, सिंग राशी के जातकों आज गलत संगती को त्यागे, वहां चलाने में थोड़ा सावधानी बढ़ते हैं, और समय पर दव प्रास ना चोड़े वरना आज आपको सफलता नहीं मिलेगी, इसके साथ ही कन्याराशी के जातकों आज आपको अधिक मेहनत करने पढ़ सकती है, इसके साथ ही आज ऐफिस में इनक्रिमेंट भी आपको मिल सकता है, आज ज्यादा खुश रहेंगे आप, और कन्याराशी के आज आपका दिन सावधानी से रहने वाला है, आज किसी के साथ आपका विवाद हो सकता है, इसलिए आज ज्ढ़ा बातचीत ना करें और किसी भी छोटे मोटे विवाद को बढ़ानी की कोशिश ना करें. तुला राशी के जातकों आज आप काफी परिशान भी हो सकते हैं और आपको तनाव महसूस भी हो सकता है चिंताओं को कम करने के लिए आज आपको अपने पार्टनर के साथ बाचित करनी चाहिए और अपने स्वास्त का भी आज ख्याल रखे कुल मिला कर तुला राशी के जा परिष्याओं में लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए वरना आगे चल कर आपको काफी ज़्यादा परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है आज आपका मन खुश भी रहेगा परिवार के सदस्यों को लेकर आज आप थोड़ा चिंतित रहेंगे उनके स्वास्त का आज ख्या आपका लोग मजाग बना सकते हैं आपके पीट के पीछे आपकी बुराईया कर सकते हैं इसलिए आपके साथ लेह आ इस आपके बात केanger ठालें ना भूले वरना आज आपको हानी का सामना करना पड़ सकता है धनराशी के जातकों इसके साथ ही आज आज आपको अपनी बिमारी का इलाज भी जल्दी कराना चाहिए अनथा कोई छोटी मोटी बिमारी भी जो है बड़ा रूप ले सकती है कुल मिलाकर धनराशी के जातकों आज आपको अगली रासी है मकर राशी मकर राशी की जातकों आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है आज आपको अचानक धनलाव हो सकता है जिससे आपको मन काफी परसंड रहने वाला है आज आपके बिगडे हुए काम बन सकते है छोटा-मोटा बिवाद लेकिन आज बड़ा रूप भी करनी पढ़ सकती है, अगले रासी है कुम्भरासी, कुम्भराशी की जातकों आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है, परिवारिक सुक्स विधाओं में आज बढ़ोतरी होने वाली है, आज बड़े अधिकायों से आपको ताल मेल बना कर रखना चाहिए, कुम्भराशी के जातकों, आज आप अपने प्रेमी या फिर अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर घुमने जा सकते हैं, कुम्भाशी के जातकों आज आपका दिन अच्छा है, लेकिन कुछ बातों का आज आपको ध्यान भी रखना होगा, अंतिम रासी है मीन रासी, मीन रासी के जातको आज आपका दिन अच्छा है आज अपने आप सहस के बल पर कई कारियों को पूरा करपाने में सफल होने वाले हैं मीन राशी के जातकों आज आप अपने करियर से संबंदित कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं मीन राशी के जातकों आज किसी परकार की परिशानी अचानक आपक करते हैं मीन राशी के जातकों कुल मिलाकर आज आपका दिन अच्छा है इसके साथ ही मीन राशी के जातकों आज आपको क्रोध से बचने की आवशकता है क्योंकि आज आप क्रोध में कोई बड़ा निर्ने ले सकते हैं जिसका पस्तावा आपको बाद में चलकर होगा तो दर् उसकार